कितना अच्छा लगता है जबकि हमारी इसके निकदम इवन टोन हो हमारे चेहरे में दाग दब्बे ना हो और हमारे चेहरे में गाले घेरे भी ना दिखाई देते हूं ब्लैमिशिस की प्रॉब्लम आज कल बहुत आम हो गई है तो मैं आज आप सबके एधात एक ऐसा सरल सा नुस्खा लेके आई हूँ जो हंडिट परसेंट बेनिफिशल है और सबसे अच्छी बात यह है कि हमारी किचिन में अवलिबल है इन चीजों को हम जब खाने में यूज क हेलो गाइज कैसे हैं आप मुझे अच्छी से पता है कि एक्शन स्प्रे का पूरा परिवार बहुत स्वस्थ है खुश है और अपनी स्किन का और अपनी हेल्थ का पूरा ध्यान दख रहा है मेरे चैनल पे जाके वीडियो को चेक आउट कर लो कि किस तरह से मैंने अपने आने वाली फ्यूचर की वीडियो आपको देखने को मिल सके हैं आज मैं आपके साथ जो नुस्खा शेयर करने वाली उससे पहले मैं आपको कहूंगी कि भगवान के बनाएवे सभी लोग बहुत सुंदर होते हैं सुंदरता में कोई प्रॉब्लम नहीं है लेकिन कुछ गल् प्रॉब्लम्स को हम बहुत एजली कैसे सॉल्व कर सकते हैं मैंने लिया है एक चमच मेथी दाना अब यह मत कहना कि मेथी दाना के बारे में आपको नहीं पता इसमें भरपूर मात्रम होता है पोर्टीशियम कैल्शियम फोस्फोरस बिटामिन बी के आईरन वहत सारी बिटा जो लोग डेली मेथी दाना का यूज करते हैं उनका डाइडिशन बहुत अच्छा रहता है इतनी सारी प्रॉब्लम यह सॉल्व करता है तो इन सटीजों को हम छोड़के किसीच पर कॉंसेंट्रेट कर रहे हैं कि हमारी स्किन को यह कितना बैनिफिट दे सकता है यह हमारे ब मैक्सिमम पानी निकाल देंगे और इसको हम करेंगे ग्राइंड अगर यह अच्छे से ग्राइंड नहीं होता है बहुत कम क्वांटिटी होने की वज़े से तो इसमें थोड़ा सा पानी और मिक्स कर लेंगे इसको ग्राइंड करने के बाद इसको स्टें कर लेंगे और एफ इस पानी में में भराबर कॉंटिटी में मिलाया है मिल्क कॉटन की हेल्ब से पूरे पेस को क्लीन कर लिया है सेकिन्ड स्ट्रेप में जो हमारा ये अच्छा थिक पेस्ट तयार हुआ था इसने में थोड़ा से मिला है रैस फ्लॉर इससे क्या होगा आपका फेस अच्छा एक्सफॉलियेट हो जाएगा यह देखो इतना अच्छा जेल फॉर्म है कि आपके फेस पर अच्छे से चिपक भी नहीं रहा है इसको आप ऐसे ही स्कुरब करोगे और देखोगे कि कितनी स्किन क्लीन दिखाई दे रही है अगर आपको स्टेप नहीं आते हैं कोई प्रॉब्लम नहीं है आप इसको सिर्फ राउंड राउंड दो मिन्ट मेसाज कर लो अगर स्टेप देखना चाहते हो तो मैं आपको पुरानी वीडियो का लिंक दे दूंगी जिसमें आप चेक आउट कर सकते हो कि किस तरह से आपको फेस किस प् इसमें आपको मिलाना है आधा नीबू आपकी क्रीम की ब्लीचिंग प्रॉपर्टीज बढ़ जाएंगी आपके दाग धब्बों को खतम करने की क्वालिटी और जदा इंप्रूब हो जाएगी और इसमें लास्ट चीज़ जो मैंने मिलाई है वो है हल्दी पाउडर में बह और हल्दी भी मिलाना है और यह प्रॉसेस एक साथ आप सकते हो लेकिन अगर अच्छा रिजल्ट चाहते हो प्रॉपर फेशिल करना चाहते हो तो इसी प्रॉसेस से करो अब आपको मसाज करनी है आपके ब्रेमिशिस किस जगे पे ज्यादा है वो इस्टेप आपको और इसमें लास्ट में आपको मिलाना है हनी मैं इस हनी के बारे मैं आपको बताओ यह स्कुन को टाइट करता है ब्राइट करता आपकी इस दिए क्रीश से एजिंग एफेक्ट्स कम करता रहे बहुत सारी प्रॉपर्टी हमारी हटनी आप ऩthink किया हो तो तो कीवड नगा और राउंड और मसाज देते हैं इसको क्लीन कर लेंगे और फिर पूरा फेशल होने के बाद आप फेस को देखो कितना क्लीन हो गया है स्किन कितनी ब्राइट दिखाई दे रही है एक्जमपल आपके सामने है इससे ज्यादा अच्छा एक्जमपल और क्या दे सकते हैं आपने स्टार्टिंग में मेरा फेस चेक कर लिया था और अब आप देख रहे हो कि फेस में कितना डिफरेंस आया है और दूसरी बात यह है कि अगर आपके ब्लैमिश बहुत ज्यादा है आपको टाइम नहीं मिलता है आप अल्टरने डेज में कर सकते हो लेकिन अगर आप चाहते हो कि अपका फेस इक्टम क्लीन हो जाए शांदार सा दिखाई दे तो आपको यह प्रोसेस तो करना पड़ेग और उनके लिए मैं और क्या कर सकती हूँ और उनकी पिक आप जिरूर भेज देना जिससे कि मैं आपको बता सका हूँ कि मैं आपके ब्लैमिश को ठीक करने के लिए आपके दाग दबों को आपके डाग स्पोर्ट को ठीक करने के लिए और क्या कर सकती हूँ अगर यह सरल सा और simple से वीडियो आपको पसंद आया हो और आपको लगता है कि आपके लिए helpful हो सकता है तो फटा-फट से एक like कर दो क्योंकि इतनी सारी बात सुनने में आप like करना भूल जाते हो और आपके like, आपका subscribe और आपके comments मेरे लिए बहुत important है Thank you for watching